जय हिंद प्यारे बच्चों, आपका Force Defence Academy के इस यूट्यूब चैनल में हम लगातार आपके लिए लेक्चर सीरीज जो प्रोवाइड कर रहा हूँ, आपका welcome है डियर स्टूडेंट्स। तो आज थोड़ा सा फेरबदल हुआ है टाइमिंग को लेकर। Current Affairs का लेक्चर आपका इलेवन से रखा गया और ये कंटिन्यू अभी रहेगा और आपका फिर बारह बजे से लेकर आपका मैथ्स का रहेगा डियर स्टूडेंट्स, ठीक है। तो हम डेली आपको टेन डेज जो स्पेशल क्लास प्रोवाइड करवा रहे हैं डियर स्टूडेंट, आप सबका बहुत अच्छे से रिस्पॉन्स भी मिल रहा है, आप सब हमें अच्छे से देख रहे हैं डियर स्टूडेंट, और हम भी लगातार आपके लिए सोच रहे हैं कि स्पेशल आपके लिए ये जो हमने सीरीज स्टार्ट की आपको बहुत बेनिफिट मिले, क्योंकि छह सितंबर सारी जो एग्जाम की जो आपके वो रिस्ट्रिक्शन लगे हुए थे लगभग वो खत्म हो गए, एग्जाम होना तय है आपकी। तो आप बिल्कुल जो तैयारी आपने की थी वो तैयारी को आपको और थोड़ा सा स्पीड मिले, हम इसी बिहाफ पर लेके पूरी Force Academy की टीम आपके लिए लगी हुई है। तो Current Affairs का वेटेज डियर स्टूडेंट लगातार, क्योंकि हर एग्जामिनेशन यूपीएससी में ज्यादा रहता है, इसलिए हमने आपके लिए स्पेशल जो Current Affairs है उसको तैयार किया है। और हम 50 क्वेश्चन या 51, 55 के करीब क्वेश्चंस लेते हैं, जिसको जो एग्जाम में आते ही है और जो एग्जाम में आएँगे लगभग, क्योंकि पिछली एग्जामों की तर्ज पर ही हमने इन क्वेश्चनों को बनाया है डियर स्टूडेंट। तो आप सभी को जय हिंद, वंदे मातरम। आइए स्टार्ट करते हैं सीरीज का पहला क्वेश्चन डियर स्टूडेंट। तो आपको पता है पूरा स्पेशल Current Affairs हमने तैयार किया NDA की एग्जाम को ध्यान में रखते हुए। देखो फर्स्ट क्वेश्चन आप पढ़िए और क्वेश्चन को आप पहले अच्छे से पढ़िए और समझिए, ठीक है डियर स्टूडेंट। क्वेश्चन है the citizenship amendment bill 2019। बहुत आपने देखा होगा कि ये बिल जो है विवादों में भी रहा और कहीं ना कहीं देश में आ, आप समझ सकते हैं कि देश में इस पर बहुत ज्यादा डिबेट्स भी हुई। तो ये क्वेश्चन है और आंसर नीचे दे रखे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। मैं पहले आपको बता देता हूं क्वेश्चन, आप पहले पढ़िए इसको अच्छे से। आप the citizenship amendment bill 2019 has been passed by parliament with the Rajya Sabha approving it on 11 December 2019। ये ना तीन ऑप्शन है आपको, ये तीन इनमें से आपको बताना है कौन से करेक्ट है। तो पहला आपने पढ़ लिया, क्या 2019 में जो हमारा नागरिकता संशोधन बिल है राज्यसभा ने क्या 11 दिसंबर इसको मान्यता दे दी थी, अप्रूविंग कर दिया था या पास कर दिया था। सेकेंड है the bill amendments the citizenship act 1995 to make illegal migrant for six communities from Afghanistan, Bangladesh and Pakistan eligible for Indian citizenship. और थर्ड है the, uh, the committees are Hindu, Sikh, Buddhist, Jain and Parsi and Christians. इनको मान्यता की बात कही गई है डियर स्टूडेंट। क्वेश्चन आप अच्छे से पढ़िए।
आप पूरा देखेंगे तो आपको सारी चीजें समझ में आएगी डियर स्टूडेंट के इसमें से कौन से करेक्ट है या नहीं है। आप अगर यह देखेंगे तो ये आपको बिल्कुल सही दिखे, सिटीजनशिप अमेंडमेंट भारत सरकार ने 11 दिसंबर को राज्यसभा से अप्रूवल करवा लिया था। लेकिन यहाँ पढ़िए आप, the bill amendment the citizenship act 1995, ये अगर आप पढ़ेंगे तो वो जो बिल है वो वो बिल का नाम है 1955। डियर स्टूडेंट, सिटीजनशिप अमेंडमेंट जो बिल है आपका कब आया था? 1955। तो अमेंडमेंट यहाँ हुआ था, 95 नहीं है। तो अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो ये रॉन्ग हो जाए, बस ये ही इसमें क्या है, गलत है, तो ये रॉन्ग हो जाएगा। The committees are Hindu, Sikh, Buddhist, Jain, Parsi and Christian. बिल्कुल इन छह ही कम्युनिटी को इसमें इंक्लूड भी किया गया था डियर स्टूडेंट। तो आपको कौन सा आंसर लगाना है? 1 और 3 करेक्ट आंसर आपको देना है डियर स्टूडेंट। तो हम देखेंगे 1 और 3 आंसर कहाँ पर आ रहा है। तो आप देखिए इसमें से कौन सा करेक्ट आंसर रहेगा, ओनली 1, 1 2, 1 3 या ऑल करेक्ट। तो आपको पता है इसका राइट आंसर क्या रहेगा डियर स्टूडेंट, 1 और 3, यानी 3 आपका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चनों को पढ़िए, समझिए, आसानी से आप क्वेश्चन दे देंगे और NDA एग्जामिनेशन में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएँगे, ठीक है। थोड़ा सा लेवल उन क्वेश्चनों का रहता है डियर स्टूडेंट, तो क्वेश्चनों को पहले पढ़े, समझे, क्योंकि सिटीजनशिप अमेंडमेंट मैंने आपसे बोला कि वो चीज हमेशा एग्जाम में आती है Current Affairs में, जो थोड़ी सी विवादों में भी हो, फेमस भी हो, जिस पर सरकार थोड़ा सा ध्यान भी देती है, जो कुछ नया बदलाव के लिए आती है। तो इन चीजों को थोड़ा सा आप ध्यान में रखिए, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन लेके आ रहे हैं हम। The Indian Railway is set to procure how many racks of Vande Bharat trains from the Integral Coach Factory IFC Chennai. देखो वंदे भारत बहुत भारत की, अ, सबसे फेमस ट्रेन जो भारत सरकार ने चलाई है, जहाँ पर सारी सुविधाएँ उसमें। तो आपसे क्या पूछे, उसमें कितने कोच है उस वंदे एक्सप्रेस में भारत सरकार ने कितने कोच बनाए हुए। तो डियर स्टूडेंट 32 है, 36 है, 44 या 48 है। आपके आंसर आ जाने चाहिए। कुछ बच्चों के आंसर आ गए हैं, यानी कि इसका राइट आंसर डियर स्टूडेंट रहेगा 44। वंदे एक्सप्रेस भारत सरकार ने जो आईसीएफ, जो हमारा इंटीग्रल कोच फैक्ट्री चेन्नई में बनी हुई है, उसमें 44 रैक्स लगाए गए हैं, कोच आपको मिलेंगे, है ना। तो ये वंदे, अ, एक्सप्रेस के बारे में आपका राइट आंसर क्या है, 44, यानी option 3। Next, which of the following league launch under the sport for women vertical of Khelo India scheme. ये इंपॉर्टेंट चीज है, स्पोर्ट फॉर वुमेन, ये एक थीम है sport for women. Khelo India जो हमारी स्कीम चलती है भारत की, अब आपको टीम पूछा गया है, ठीक है, कि इसमें से किसने इनको स्टार्ट किया था खेलो इंडिया को, ठीक है। तो आपको पहले खेलो इंडिया कौन गर्ल्स लीग ने स्टार्ट किया था, Khelo India football girls league ने स्टार्ट किया था, आ, आ, खेलो इंडिया कबड्डी गर्ल्स लीग ने स्टार्ट किया था, या Khelo India tennis girls league ने इसको स्टार्ट किया इस थीम को, जो इंपॉर्टेंट थी। तो डियर स्टूडेंट आप देखेंगे इस थीम को स्टार्ट किया था फुटबॉल गर्ल्स लीग ने, ठीक है ना, Khelo India football girls league sport for women, है ना, ये थीम रखी गई थी। भारत सरकार का एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव इस पे लिया जा रहा है, जिस पर गर्ल्स को भी बहुत ज्यादा उनको लाया जा रहा है, और खासकर जो हमारे रूरल एरिया है वहां पर भी ऐसे भारत सरकार ने प्रयास किए कि वहां की जो गर्ल्स है उनको भी जो मुख्य टीमों में लाया जाएगा। तो इसके तहत ये प्रोजेक्ट स्टार्ट किया है जो इंपॉर्टेंट था, ठीक है। तो ऑप्शन जो आपका ये ए बी सी डी करके ऑप्शन है, इनको वन टू थ्री हो गए, तो आप इसको ध्यान में रख के चलिए, ठीक है। तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of this metro station will be renamed as Supreme Court metro station? ये उस समय भारत सरकार ने इस पे डिसीजन भी लिया था कि किस जो आपको पता है दिल्ली मेट्रो स्टेशन की बात हो रही है, क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट मेट्रो स्टेशन अगर आप देखेंगे तो सुप्रीम कोर्ट के पास इनमें से एक कौन सी जगह है अगर आपने देखा होगा, क्या प्रगति मैदान है, राजीव चौक है, या मुकरबा चौक है, या चांदनी चौक है, ठीक है। उस स्टेशन का नाम बदल दिया गया है। तो कुछ बच्चों के आंसर मेरे पास आ रहे हैं। Dear student, Pragati Maidan is the right answer. इस मेट्रो स्टेशन का नाम बदल दिया गया है, प्रगति मैदान जो मेट्रो स्टेशन था उसको क्या कहा गया, सुप्रीम कोर्ट मेट्रो स्टेशन कहा जाएगा, ठीक है। ये नहीं आपका option A is a right answer dear students, ठीक है। बहुत अच्छे, आप कंटिन्यू बच्चे हमारे साथ बने हुए राइट आंसर हमें दे रहे हैं यहाँ पर, तो बहुत अच्छा। ये नहीं आप पढ़ाई अच्छे से कर रहे हैं घर पे, और I hope कि आपकी एग्जामिनेशन भी बहुत अच्छे से जाएगी, ठीक है, क्योंकि आपने अगर इस लॉकडाउन का अच्छे से अगर यूटिलाइज किया है डियर स्टूडेंट्स, तो आपको समय भी ज्यादा मिला है और रिवीजन का समय भी ज्यादा मिला है, ठीक है, तो ये काफी अच्छा बेनिफिशियल रहेगा। Next, the oldest no natural pearl in the world has been discovered by Abu Dhabi archaeologist working as a Neolithic site on a island. देखो ये एक इंपॉर्टेंट चीज थी। अबू धाबी आप जानते हैं यूएई एक कंट्री है, यूनाइटेड अरब अमीरात, ठीक है ना। तो अबू धाबी उनमें से एक है जो मैंने बताया था, यूएई जब हम पढ़ते हैं तो यूएई जो सेवन अमीरात जो कंट्री है उनसे मिलकर यूएई बनी है। तो वहां पर एक आइलैंड मिला है। लगभग ये आइलैंड के बारे में अगर हम बात करें तो आ, ये आइलैंड करीब पंद्रह किलोमीटर के आ, मतलब पंद्रह किलोमीटर के समथिंग आता है। ये नियोलिथिक साइट का मतलब आप समझते हैं नियोलिथिक साइट बहुत एंशिएंट जमाने का आइलैंड मिला है और वहां से जो हमें चीजें मिली है नेचुरल पल्स, आप ये देखिए, ठीक है ना, जो हमारे प्राकृतिक जो पल्स मिले हैं वो इंपॉर्टेंट चीज। तो उस आइलैंड का नाम क्या रखा गया है, ठीक है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। सर बनियास, मारावाहा, अल मारियाहा, अल लुल्लू, इनमें से चार ऑप्शन आपको देना है आपको डियर स्टूडेंट। तो उसका नाम क्या है मैं आपको बता देता हूं, उसका नाम है मारावाहा। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर रहेगा। यानी उसका फुल नाम अगर और भी देखा जाए तो जजीरात, जजीरात मारावाहा आपका राइट आंसर रहेगा, है ना। यानी ऑप्शन बी ही आपका जजीरात मारावाहा, ये राइट आंसर है ऑप्शन बी आपका। ये एक इंपॉर्टेंट साइट है जो आर्कियोलॉजिस्ट ने इसको अबू धाबी के करीब अगर आप जाएंगे वेस्टर्न ईस्टर्न में तो वहां पर ये आइलैंड उनको मिला था। एक अपने आप में एक इंपॉर्टेंट डिस्कवरीज थी ये जो मिली, याद रखना, क्योंकि उस समय वर्ल्ड में एक इंपॉर्टेंट न्यूज स्टार्ट हुई थी कि एक नया आइलैंड मिला है जो नियोलिथिकल साइट से रिलेटेड खाता है या उसका जो uh, संबंध है उस जमाने से आता है। Next, what is the rank of Mirabai, जो ये वैसे मीराबाई चानू है, है ना, ये आई Mirabai Chanu in the Olympic qualifiers ranking list released by the International Weightlifting Federation in January 2020. 2020 में मीराबाई चानू का नाम आपने सुना होगा, भारत की जो एथलेटिक्स है वेट लिफ्टिंग में, ठीक है। तो इंटरनेशनल वेट लिफ्टिंग फेडरेशन ने जो अपनी रैंक जारी की थी उस रैंक में उनका क्या नंबर था, फाइव सिक्स सेवन एट, किस नंबर पर आती मीराबाई चानू? डियर स्टूडेंट आंसर बच्चों के हमें मिल रहे हैं कंटिन्यू, ठीक है, बिल्कुल हिमांशु यादव के आंसर अधिकतर सही जाते हैं डियर स्टूडेंट। यानी आपका ऑप्शन जो है एट आपने दिया है ना, ऑप्शन डी आपने दिया है और ऑप्शन डी ही आपका राइट आंसर है डियर स्टूडेंट। यानी उनको international weight lifting federation IWF ने जनवरी 2020 में एट्थ रैंक प्रोवाइड की थी, है ना। Next, How many special forces troops participated in the exercise wing radar? ये इंपॉर्टेंट चीजें याद रखना, wing radar conducted by the Indian army. मैं आपको स्पेशल बता दूं, ये एक ऐसी एक्सरसाइज है हमारी special force, special force troops होती है। ये आपको मैं बता दूं, ये एयरबोर्न एक्सरसाइज एक तरह से। एयरबोर्न एक्सरसाइज का मतलब ये होता है कि ये हमारे जितने पैराट्रूपर्स है, स्पेशल पैराट्रूपर्स है, ये ऊपर से, आपने देखा पैराट्रूपर ऊपर से जंप करते हैं, तो इसमें हमारे जो देश के जाने माने पैराट्रूपर्स फील्ड के लोग करीब कितने लोगों ने भाग लिया था, क्वेश्चन ये पूछा आपको इंडियन आर्मी में। तो मैं आपको बता दूं, ये एयरबोर्न एक्सरसाइज है, उसमें भारत के जो हरक्यूलिस है, एस थर्टी सेवन जो हमारे हेलीकॉप्टर्स हैं चिनूक है, ये ये सारे हेलीकॉप्टर इसमें से पार्टिसिपेट करते हैं और ये पैराट्रूपर्स ऊपर से जंप करते हैं, ठीक है ना। तो ये अगर देखा जाए तो हमारा नॉर्थ ईस्ट जो थ्रेट है वहां पर ये ऑर्गेनाइज किया गया था। और मैं इसके बारे में बता दूं, 2019 में भी ऐसा ऑर्गेनाइज हो चुका है एयरबोर्न एक्सरसाइज जो जिसको हिम विजय कहा गया था, और ये हिमाचल जो अरुणाचल प्रदेश आपका आता है वहां पर रखा गया था इसको। तो इसमें पूछा है कि कितने ट्रूपर्स ने इसमें पार्टिसिपेट किया, तो राइट आंसर बिल्कुल सही आपके आ रहा है, यानी कि इसमें पार्टिसिपेट करने वाले कितने थे, 500 लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट किया था। हमारे स्पेशल जो पैराट्रूपर्स थे 500 थे जिन्होंने इस विंग्ड रडार एक्सरसाइज में भाग लिया था डियर स्टूडेंट। तो कौन सी एक्सरसाइज है ये? एयरबॉर्न एक्सरसाइज है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। Which of the following is the official mascot for the Goa 2020 National Game? Dear student, आपको पता है मस्कट पूछे जाते हैं। मस्कट का मतलब जो सिंबल होता है कि एक तरह से हमने कोई, जैसे हमारे Force Academy का सिंबल आपने देखा वो फोर्स लिखा है, ऐसे कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अगर आप करते हैं कोई, तो उसका एक मस्कट होता है, शुभारंभ जिसको कहा जाता है, तो हमेशा शुभंकर जिसको भी कहा जाता है, तो वो हमेशा हर खेल का होता है। तो जब गोवा नेशनल गेम हुआ तो उसका भी एक शुभंकर रखा गया था। तो क्या था इसमें? स्टैंड फॉर ट्री को रखा गया था, ड्रैगन को रखा गया, फुआ को रखा गया था, या rubigula flame throated bulbul. Dear student आपके आंसर बिल्कुल आ गए हैं, तो option D is a right answer है आपका, rubigula flame throated bulbul. Dear student अगर आप देखेंगे हमारी जो गोरैया है, गोरैया की सीरीज में या गोरैया की जाति में एक थोड़ी सी येलो कलर की छोटी सी चिड़िया आती है, जिसका नाम अगर साइंटिफिक नेम देखें तो रोबीगुला फ्लेम थ्रोटेड बुलबुल कहा जाता है उनको, ठीक है डियर स्टूडेंट। उनको शुभंकर रखा गया था, है ना। नेशनल गोवा जो हमारा गेम्स हुए थे 2020 में, उनका शुभंकर कौन थे? रूबीगुला फ्लेम थ्रोटेड बुलबुल को रखा गया था, ठीक है। तो आप बिल्कुल याद रखिए, ऐसी चीजें एग्जाम में बिल्कुल आती है। चलो next, Which country did India conducted the second edition of annual joint military exercise named Dharma Dharma Guardian? देखो नाम पढ़िए धर्मा गार्जियन। हमने कल भी बहुत एक्सरसाइज को पढ़ा था, देखा था, तो आपको पता होना चाहिए इसमें से कौन सी एक्सरसाइज हमारी धर्मा गार्जियन किस देश के साथ हम इसको लीड करते हैं। डियर स्टूडेंट आंसर आपके आ जाना जापान है, बांग्लादेश है, भूटान है या चाइना है। बच्चों के आंसर आ रहे हैं। डियर स्टूडेंट बिल्कुल सही आंसर है आपका जापान, है ना। कोशिश करिए आप जितने ही बच्चे मुझे देख रहे हैं आंसर आप देने की कोशिश करें। अगर देखो कोई प्रॉब्लम नहीं, गलत भी दोगे तो राइट तो हम बता ही देंगे आपको, इसलिए कोशिश करिए अगर आपने कहीं पढ़ा है तो आप आंसर देने की जरूर कोशिश करिए यहाँ पर, ठीक है। क्योंकि इससे क्या होगा कि आपका रिवीजन भी होगा और आपको कहीं ना कहीं याद होगा कि हमने ये चीजें पढ़ी है, है ना। तो कोशिश करिए आप भी आंसर दें। तो राइट आंसर आपका क्या रहेगा, जापान। जापान जो मिलिट्रीज है और हमारे इंडियन मिलिट्री की जॉइंट एक्सरसाइज को धर्मा गार्जियंस के नाम से जाना जाता है। इंपॉर्टेंट है, मैं आपको लास्ट में ये सारी एक्सरसाइज भी पढ़ाऊंगा, ठीक है। नेक्स्ट है, who will receive the special icon award at the Golden Jubilee of International Film Festival of India, जिसको IFFI कहा जाता है, जो गोवा में हुआ था 2019 में, है ना। क्योंकि इसको जो देने का काम 2000 जो दिसंबर में होता है और उस समय ये दिया गए थे। तो जो golden jubilee international film festival हुआ उसमें स्पेशल आइकॉन अवार्ड किसको दिया गया था? शाहरुख खान है, चिरंजीवी है, कमल हसन है या रजनीकांत है? तीन साउथ इंडिया के हीरो है और एक इधर से बॉलीवुड से लिया गया है, ठीक है ना। तो राइट आंसर बच्चों के आ रहा है बिल्कुल, हिमांशु यादव का जो आया रजनीकांत, तो बिल्कुल राइट आंसर है, डी आपका राइट आंसर है डियर स्टूडेंट, ठीक है। रजनीकांत को स्पेशल आइकॉन का जुबली जो गोल्डन जुबली इंटरनेशनल अवार्ड है वो गोवा में दिया गया था, है ना। ये एक तरह से मैं बता दूं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसको ऑर्गेनाइज करवाती है, तो उन्होंने रजनीकांत को ये अवार्ड दिया था, ठीक है। तो टेंथ का option D. Next, where will the sixteenth Asian Indian summit held? देखो ये उस समय जब हुई तब विवादों में भी बहुत ज्यादा थी, विवादों में थी कि इंडिया ने यहाँ पर एक समझौता उसको करने से मना भी कर दिया था, ठीक है। तो ये कहाँ हुई थी? इंडिया में हुई थी, थाईलैंड में हुई थी, मलेशिया में हुई थी या ब्रुनोई में हुई थी, ठीक है ना। एशियन समिट आप जानते, इसमें जो सारे एशियन कंट्रीज हमारी आती है, खास करके जो आ, हमारी जो बे ऑफ बंगाल जो कंट्रीज में आती है, तो association of South East Asian nation इसका फुल फॉर्म कहा जाता है, जिसको आसियान भी कहते हैं हम, आसियान कंट्रीज, जिसमें आप देखेंगे तो थाईलैंड है, म्यांमार है, भारत है, बांग्ला बांग्लादेश है, श्रीलंका है, ठीक है ना, और ये जितने भी देश है, कंबोडिया, ये सारे देश इसमें लगभग आते हैं आसियान कंट्रीज में, ठीक है। तो ये कहाँ हेल्ड किया गया था, कहाँ हुआ था? डियर स्टूडेंट राइट आंसर आपका हुआ था थाईलैंड में। थाईलैंड की कैपिटल है बैंकॉक, वहां पर ये हुआ था। और भारत सरकार ने एक समझौता था, था आरईपी करके एक समझौता था, उसको यहाँ पर मानने से मना कर दिया था। तो ये एक इंटर, ये एक इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव गवर्नमेंट की तरफ से यहाँ पर लिया भी गया था। तो जो हमारी सिक्सटीन एशियन समिट है वो कहाँ हुई थी? थाईलैंड में हुई थी, ठीक है। राइट आंसर आपका थाईलैंड है। Next, with which country will India conducted the ninth edition of joint military training exercise Samarthi in Feb 2020? ठीक है, ये जो एक्सरसाइज है ये हमारी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है, ठीक है ना। ये फरवरी 2020 में किस देश के साथ हुई थी? म्यांमार, नेपाल, बांग्लादेश या मालदीव्स के साथ, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट आपको पता होना चाहिए कि ये एक्सरसाइज हमारी जो भारत सरकार जो हमेशा इस एक्सरसाइज को हेल्ड करती है, तो डियर स्टूडेंट ये जो समप्रीति एक्सरसाइज की तरह है, तो ये किसके साथ ऐड हुई थी? ये बांग्लादेश के साथ इसको किया गया था डियर स्टूडेंट, है ना। तो आपका राइट आंसर क्या है? बांग्लादेश है, है ना। तो ये बांग्लादेश के साथ ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज भारत की हुई थी, जो हमारा एडिशन था। Next, who was honoured with Guru Nanak Dev Ji Achievers Award at Sultanpur Lodhi in November 2019? ये अवार्ड जारी किया है, वैसे पंजाब गवर्नमेंट इस अवार्ड को देती है, लेकिन नया अवार्ड है, Guru Nanak Dev ji achievers award. Sultanpur Lodhi एक जगह है, वहां पर यह दिया गया था। इनमें से किनको दिया गया था? अंजलि भागवत, डोला बनर्जी, अंजू बॉबी जॉर्ज और अवनीत सिद्धू। अवनीत सिद्धू, इनमें से किनको ये अवार्ड दिया गया डियर स्टूडेंट्स? ठीक है, देखो मैं आपको बता दूं, ये इंपॉर्टेंट अवार्ड जो दिया गया था, ठीक है ना, आपके आंसर आ जाने चाहिए। नहीं, अंजलि भागवत नहीं है, ऑप्शन है अवनीत सिद्धू को दिया गया था। जो अवनीत सिद्धू जिनको कहा जाता है, ये भारत की ओलंपिक एथलेटिक्स से शूटर से जानी मानी इंडिया की, जिन्होंने ओलंपिक एथलेटिक्स में क्वालिफाई भी किया था, ठीक है ना। तो अवनीत सिंधु जो है ये जानी मानी एथलेटिक्स से, इनको ये दिया गया था। Dear student, option D is a right answer, ठीक है ना। ये पंजाब से ही बिलोंग करती है, उनको ये दिया गया था।
Next, which state has unveiled two special welfare scheme? ये स्कीम के नाम देखना, विजया मर्थन और सहाचारी इन दिसंबर 2019, ठीक है ना। ये स्कीम है किस सरकार ने लॉन्च की थी? विजय मरीथाम और सहाचरी, एक नाम ऐसे है कि आपको कहीं ना कहीं लग रहा होगा कि साउथ इंडिया में से है, तो आप स्टेट देख लीजिए, Maharashtra, Kerala, West Bengal, Orissa. South India में आपको एक ही स्टेट दिख रहा है डियर स्टूडेंट, कौन सा? केरला, बिल्कुल। तो ऐसे कॉमन सेंस आप नाम देखकर भी क्या कर सकते हैं, ये सही आंसर लगा सकते हैं। ये दो स्कीम गवर्नमेंट ने एक नया इनिशिएटिव लिया था जहां लोगों को ज्यादा से ज्यादा सुविधाएं प्रोवाइड करवाया जाए, तो उन्हीं के लिए वेलफेयर स्टेट की जो हम, आ, जो, जो, आ, एक हमारे डीपीएसपी में आर्टिकल 36 से 51 है, जहां लोगों के लिए अच्छी स्कीमें लाई जाएंगी, उसी के तहत ये स्कीम केरला गवर्नमेंट ने दिसंबर 2019 में लाई गई थी, है ना। Next, which birth anniversary of Netaji Subhash Chandra Bose was celebrated in January 2020? Dear student, Subhash Chandra Bose की कौन सी इनमें से हमने एनिवर-, जो उनकी एनिवर्सरी, बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट की है, तो इसका मतलब आपको उनका जन्म तारीख पता होना चाहिए डियर स्टूडेंट। सुभाष चंद्र बोस का बर्थ कब हुआ था, तो इस बिहाफ पे हमने इनमें से कौन सी एनिवर्सरी उनकी मनाई अभी, तो जनवरी 2020 में। तो आपको पता है उनका जो डेट ऑफ बर्थ है वो 23 जनवरी है, इतना मैं आपको हिंट दे देता हूं। अब ऑप्शन आप बताइए इनमें से राइट आंसर क्या है? एक सौ पच्चीस, वन ट्वेंटी फाइव नहीं डियर स्टूडेंट, 124 ये भी नहीं है आपके ऑप्शन है। आपको इसका मतलब उनकी जो बर्थ एनिवर्सरी नहीं पता है। सुभाष चंद्र बोस जो खासकर, जो, जो मेरे इंस्पायर हीरो है इंडियन फ्रीडम हिस्ट्री में, अगर आप देखेंगे तो उनके बारे में बहुत अच्छे से डिटेल में बताता हूं, तो आपने शायद गौर से सुना नहीं होगा। उनकी बर्थ एनिवर्सरी 1897 कटक में उनका बर्थ हुआ था 23 जनवरी 1897 को डियर स्टूडेंट। तो उसके बिहाफ के आपको पता है कि 2020 में उनकी कौन सी बर्थ एनिवर्सरी हमने मनाई होगी, तो बिल्कुल राइट आंसर है, है ना, यानी कि 2020 तो हो गए हमारे 120 ईयर्स और 3 है, तो 123 बर्थ एनिवर्सरी हमने उनकी सेलिब्रेट की थी इस समय, ठीक है ना। तो ये चीजें भी आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। हमारे जो फ्रीडम फाइटर्स हैं उनकी, जो हमारी उनकी जो बर्थ डेट है वो भी आपको पता होना चाहिए। तो ऐसा भी यूपीएससी आपसे क्वेश्चंस पूछ लेते हैं, ठीक है।
Next, which of the following is the official name for the disease caused by the new corona virus? अब ये तो आप बिल्कुल आंख देख के बता सकते हैं, क्योंकि देखो ये क्वेश्चन हमने लिया था उस समय जनवरी से, जनवरी या फरवरी से क्वेश्चन उठा रहा, उस समय कोरोना वायरस नया नया आया था, आपको भी पता है, उस समय लॉकडाउन नहीं लगा था, आ, बच्चे एग्जाम भी दे रहे थे, सब कुछ चल रहा था। तो क्वेश्चन उस समय बना था कि ये जो वायरस डिसीज आया था इसका नाम क्या है साहब। तो आप बिल्कुल ये तो अब इतना ज्यादा आपको पता है कि आप नींद में भी कोई पूछ ले तो बता देंगे इसका नाम कोविड नाइनटीन है, ठीक है ना, इतना आपने सुन लिया है। तो ये थोड़ा सा याद रखना क्योंकि अब तो इतना है तो ये क्वेश्चंस भी ऐसे आते इजीली में आते हैं, ठीक है, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना, कभी आ जाए आपको, ठीक है। वैसे तो इतना तो हाईलाइट क्वेश्चन तो मुझे नहीं लगता एग्जाम में ऐसा पूछेंगे, लेकिन फिर भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। Next, who has become the first Indian to qualify for women's javelin throw final at World Athletics Championship in Doha? देखो ये पहली महिला थी जिन्होंने ये क्वालिफाई किया था महिला वर्ग ज्वेलिन थ्रो, जो भाला फेंक होता है ना, भाला फेंक में ज्वेलिन थ्रो, उसमें क्वालिफाई किया था। भारत की पहली महिला थी जिन्होंने ये वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप जो दोहा में हुई थी उसमें क्वालिफाई किया था। तो एम आर पो, आ, पो मम्मा, अन्नू रानी, पीवी चोइत्रा और हिमा दास, चार ऑप्शन आपके पास है। इनमें से किसने जो भाला फेंक में इंटरनेशनल में उसमें क्वालिफाई किया है, तो आपको पता होना चाहिए इनमें से जो फेमस भाला फेंक है वो उनका नाम है अन्नू रानी, इन्होंने इसमें क्वालिफाई किया था, ठीक है ना। Annu Rani is right answer, ठीक है ना, जिन्होंने इसमें क्या किया था, क्वालिफाई किया था, ठीक है। Option B is a right answer. Next, which of the following has become the first country to ban sun cream that is harmful to corals and sea life? ठीक है ना, कौन सी क्रीम, सन क्रीम जो आप सब ये क्रीम्स वगैरह लगाते हैं उनको बैन कर दिया उस देश ने। क्यों बैन कर दिया? क्योंकि ये, ये किसके लिए हार्मफुल है? कोरल्स और सी लाइफ, जो समुद्री जीव जंतु होते हैं, कोरल्स होते हैं, उनके लिए खतरनाक है, तो देश ने बैन ही कर दिया। अब देश के नाम देखो आप, नोरू, किरीबाती, तुवालू या पलाऊ। अब कई बच्चे तो ऐसा होता है कि अगर उन्होंने ज्योग्राफी सही से नहीं पढ़ी है तो ये देशों के नाम ही पहली बार सुने होंगे, है ना। Nauru, Kiribati, Tuvalu, Palau. Dear student, कई बच्चों को पता नहीं ये भी देश है क्या, लेकिन आप अगर ज्योग्राफी अच्छे से पढ़ते हैं डियर स्टूडेंट, और आप में उसमें ओशनिया जब कॉन्टिनेंट के बारे में पढ़ते हैं, ऑस्ट्रेलिया के साथ साथ माइक्रोनेशिया और बाकी, तो, तो उनमें इन देशों के नाम आते हैं जो छोटे छोटे देश है, बहुत छोटे छोटे देश है, नौरू, किरीबाती, तुवालू, पलाऊ, ठीक है। तो अब इनमें से आपको बताना किस देश ने ये बैन किया था, फटाफट बताइए। बिल्कुल कुछ लोगों के आंसर बिल्कुल आ गए। पलाऊ एक कंट्री है जिसने इनको क्या कर दिया था डियर स्टूडेंट, बैन कर दिया था। ये मैं इस कंट्री के बारे में बता दूं, ये माइक्रोनेशिया जो आती है जिनको तीन हिस्सों में बांटा गया, पोलोनेशिया, माइक्रोनेशिया, तो ये माइक्रोनेशिया का पार्ट ही है पलाऊ, ठीक है ना, जो करीब 500 छोटे छोटे आइलैंड से मिलकर बना हुआ है, ठीक है ना। इनकी जो कैपिटल है अभी बोबेल डॉप करके कैपिटल है इस देश की, पलाऊ की, ठीक है ना। तो याद रखना इस देश ने क्या कर दिया है, बैन कर दिया सन क्रीम को अपने यहाँ। क्यों? क्योंकि ये जो सी लाइफ है उनके लिए हार्मफुल मानी गई है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। In February 2020 who captured his eighth title at Australian Open? देखो ऑस्ट्रेलियन ओपन आपको पता है जो कि इंपॉर्टेंट ओपन रहते, चार ओपन होते हैं, Australian Open, French Open, US Open और विंबलडन। इन चार ओपन में ऑस्ट्रेलियन ओपन में से किसने एट्थ टाइटल यानी आठ बार इसको जीता है? तो आप ऑप्शन देखिए, रोजर फेडरर है, नोवाक जोकोविक है, राफेल नडाल है और डोमिनिक टाइटेम है, ताइयम है। तो आपको पता है ये तो हो नहीं सकता, इन तीनों में हो सकता है क्योंकि ये तीनों जाने माने जो टेनिस स्टार है और जो हर बार कहीं ना कहीं तो जीतते हैं। तो रोजर फेडरर भी जाने माने हैं, नोवाक जोकोविक भी है और राफेल नडाल है। अब मैं आपको एक हिंट देता हूं उसमें, ये सर्बिया के खिलाड़ी है, बता दिए इनमें सर्बिया का खिलाड़ी कौन है। बिल्कुल राइट आंसर आ रहा है मेरे, नोवाक जोकोविक सर्बियन खिलाड़ी है जिन्होंने इसको जीता था, यानी एट्थ बार ऑस्ट्रेलियन ओपन टाइटल उन्होंने जीता है, ठीक है। तो राइट आंसर आपका क्या है, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर है, नोवाक जोकोविक। Next, who has penned the autobiography title a, इसका title a child of destiny, ये इसको किसने लिखा है? ये ऑटोबायोग्राफी टाइटल है, पढ़िए, a child of destiny. Professor Girishwar Mishra ने, प्रोफेसर के रामाकृष्ण राव ने, प्रोफेसर कोठा सच्चिदानंद मूर्ति ने या प्रोफेसर एसी परांजपे ने। ये मैं इनके बारे में बता दूं, ये जाने माने फिलोसोफर है जिन्होंने इसको लिखा है और लेखबद्ध किया है। अब इसके बता दीजिए, ये ऐसी बुक पूछी जरूर जाती है आपको, अभी तक मेरे पास आंसर आया नहीं, इसका मतलब आपको आंसर इसका पता नहीं है, ठीक है ना। तो मैं आपको बता दूं, ये जो ऑटोबायोग्राफी है ए चाइल्ड ऑफ डेस्टिनी को लिखा है प्रोफेसर के रामाकृष्णा राव, जो देश के माने जाने फिलोसोफर है, जिनको भारत सरकार ने पद्मश्री से भी नवाजा गया है, है ना, जो अपने आप में पद्मश्री से भी नवाजे गए हैं, ठीक है ना। तो professor K Ramakrishna Rao is the right answer, यानी option B is the right answer, याद रखना, ठीक है।
Next, from which country was India's latest communication satellite G SAT thirty successfully launch in January 2020? आपको पता है जी सेट जो हमारी सीरीज है इंपॉर्टेंट है, जो सैटेलाइट, ठीक है ना, ये हमारी कहां से इसको हमने लॉन्च किया जनवरी में, ठीक है ना, जी सेट थर्टी को, सुरीनाम, फ्रेंच गुएना, गुएना या घाना। अब अगर आप देखते हो तो इनमें से एक भारत भारत ने जब पहले भी अपने सैटेलाइट लॉन्च किए तो इनमें से एक जगह से भारत हमेशा लॉन्च करता था। देश का नाम आपको पता होना चाहिए। मैं एक और चीज बता दूं, ये जो देश है इंपॉर्टेंट देश है जहां से हर सैटेलाइट लॉन्च किए जाते हैं, और ये जो फ्रांस डोमिनेशन ओवरसीज कंट्री है, ठीक है ना, इसको ओवरसीज डिपार्टमेंट ऑफ फ्रांस भी कहा जाता है। तो राइट आंसर डियर स्टूडेंट आपका फ्रेंच गुएना। अगर आप ज्योग्राफी में साउथ अमेरिका, साउथ अमेरिका जो कंट्री उसमें यहां इधर साइड देखेंगे अगर आप तो फ्रेंच गुएना दिखेगा आपको, है ना। तो साउथ जो अमेरिका कॉन्टिनेंट वहां पर फ्रेंच गुएना है, ठीक है ना, जहां से हमने जी सेट थर्टी को लॉन्च किया था, ठीक है ना, ठीक है। तो याद रखना उसमें कौन सा फ्रेंच गुएना, फ्रेंच गुएना, गुएना नहीं है, घाना नहीं है, सुरीनाम नहीं, फ्रेंच गुएना, ठीक है ना, option B. Next, in December 2019, which country has surpassed Kuwait to become India's sixth largest oil supplier? यानी कि इनमें से किस कंट्री ने कुवैत को पीछे छोड़ दिया था और आगे निकल गई थी to become India sixth largest oil supplier, जो भारत को ऑयल सप्लाई करती है। Iran, Saudi Arabia, United State या इराक? किस कंट्री ने कुवैत को पीछे छोड़कर इसमें six largest oil supplier country बनाया था? तो देश का नाम है dear student United State of America. America में भी ऑयल पेट्रोल्स बहुत ज्यादा है डियर स्टूडेंट, ऐसा नहीं है कि वहां पर नहीं है, लेकिन उसके ऑयल पेट्रोल्स का जो बेसिक के दूसरे देशों पर बहुत जगह कब्जा है, इस कारण से वो सप्लायर में पहले नंबर पर आ जाता है, ठीक है ना। नहीं तो भारत का सप्लायर पहले कुवैत था, उसकी यूनाइटेड स्टेट आ गया। Where has the Vijaya Bank Heritage Museum been, uh, been inaugurated in October 2019? Vijaya Bank के बारे में जानते हैं, इन्होंने एक हेरिटेज म्यूजियम इनॉग्रेट किया है, ठीक है ना। ये कहां पर है, इंपॉर्टेंट है, न्यू दिल्ली, मुंबई, लखनऊ या बेंगलुरु? स्टूडेंट आप बताइए कहां पर है ये, ठीक है ना। विजया बैंक ने हेरिटेज म्यूजियम, मैं बता देता हूँ, बेंगलुरु में इसको बनाया गया है। जो अब ये, ये बैंक भी उसको क्या करती है, उसको रेगुलेट करती है, उसका पूरा जो खर्च वगैरह इन्होंने ही दिया था और उसको रेगुलेट करने का काम इन्हीं का है। तो बेंगलुरु में ये आता है, ठीक है।
Next, which country handed over the second pair of Mi-24V helicopter to Afghanistan, boasting the capability of the Afghan Air Force? इनमें से किस देश ने Mi-24V helicopter Afghanistan को दिया है? क्या भारत ने दिया, यूएस ने दिया, चाइना ने दिया, रशिया ने दिया? बताइए किसने दिया? तो कहीं आपको लगेगा कि भारत तो दे नहीं सकता साहब, क्यों नहीं दे सकता कि हम तो वैसे दूसरे से खरीदते हैं, लेकिन राइट आंसर आपका इंडिया ही रहेगा dear student. O A option is right answer. Bharat ने ही अफगानिस्तान को M I twenty four V helicopter provide करवाए थे ताकि उसकी अफगान एयरफोर्स की कैपेबिलिटी मजबूत हो, ठीक है ना। तो याद रखना option A is right answer, ठीक है ना, इंडिया ने उनको दिया था, ठीक है। Next, where was the Fit India mission under the Ministry of Youth Affairs and Sports organized the inaugurate event Fit India Cyclothon in January? ये कहां से स्टार्ट किया गया था, ठीक है ना। ये आपको पता है फिट इंडिया साइक्लोथॉन जनवरी में सब जगह साइकिलें चलाई गई थी, तो गवर्नमेंट की तरफ से ये कहां पर स्टार्ट किया गया था? Dear student, New Delhi, Panaji, Pune या लद्दाख? गवर्नमेंट ने इसको कहां से लॉन्च किया था? ऑप्शन आपके राइट आंसर आ गए पणजी, आपको पता है जो हमारा गोवा स्टेट है वहां की कैपिटल है, वहां से इसको इनॉग्रेट किया था, है ना, फिट इंडिया साइक्लोथॉन, ठीक है ना। ये मिशन भी चल रहा है अभी फिट इंडिया, ठीक है। Next, will the chief guest at Commonwealth Youth Parliament which began on 25 November 2019? ये जो कॉमनवेल्थ यूथ पार्लियामेंट ऑर्गेनाइज हुई थी उसमें से चीफ गेस्ट कौन थे? राजनाथ सिंह डिफेंस मिनिस्टर थे, ओम बिरला जो हमारे स्पीकर ऑफ लोकसभा है वो थे, किरण रिजिजू जो खेल स्पोर्ट्स मिनिस्टर है हमारे, और नरेंद्र मोदी जो प्राइम मिनिस्टर है। तो स्वाभाविक बात है कौन होंगे इसमें? राइट आंसर आपका क्या जाएगा? आप बोलोगे मैंने स्वाभाविक बात बोला तो आप डायरेक्ट नरेंद्र मोदी जी पर लगा दो ऑप्शन डी, लेकिन नहीं, ये देखो कुछ बच्चों के आंसर भी आ गए, नहीं, इसके जो राइट आंसर आएगा ओम बिरला, यानी option A is right, option B is right answer. Om Birla जो स्पीकर ऑफ लोकसभा है वो इसमें मेन चीफ गेस्ट रहे थे इस बार, है ना, तो याद रखना है ओम बिरला स्पीकर ऑफ लोकसभा। जो कॉमनवेल्थ यूथ पार्लियामेंट होती है, कॉमनवेल्थ यूथ पार्लियामेंट का मतलब जो कॉमनवेल्थ कंट्रियां हैं उनके सभी यूथ लीडर्स आते हैं और आप इस डिबेट में पार्टिसिपेट करते हैं और अपने अपने जो, जो, जो बौद्धिक उनका इंटेलेक्चुअल्स जो थिंकिंग होती है वो रखते हैं। उसमें से फिर जो, जो भी जो फर्स्ट सेकंड आता है उनको दिया, जो भी है अवार्ड दिया जाता है। तो ओम बिरला इसके चीफ गेस्ट थे।
नेक्स्ट, ये आधा यहां पर है, आधा यहां पर है। In judo who among the following brought first gold in women 48 kg in 13 South Asian Games in Nepal? Dear student, question थोड़ा सा आप ये मैं आपको और बता देता हूं, ये क्वेश्चन है जूडो में who among the following brought first Indian जो फर्स्ट गोल्ड इन वुमेन 48 केजी में कौन लेकर आई थी जो 13 साउथ एशियन गेम्स हुए थे नेपाल में? तो ऑप्शन है K H Thombi Devi, T H Kalpana Devi, third है सुशीला देवी या ए है अनीता चानू। इनमें से कौन ये अवार्ड लेकर आई थी? ऑप्शन आपके अभी तक आए नहीं है। 48 केजी में गोल्ड मेडल लेकर आई थी, मैं बता देता हूं। ऑप्शन है सी सुशीला देवी को इसमें ये 48 केजी में गोल्ड मेडल लेकर आई थी, है ना। तो Sushila Devi is a right answer, ठीक है ना। Next, who has been crowned the international women cricketer of the year in 2019? ठीक है ना। अब आपको देखना है who has been crowned the international women cricket of the year 2019। 2019 में महिला क्रिकेट में 2019 में ये रैंकिंग पर या किसको घोषित किया गया था कि फर्स्ट रैंकिंग में, ठीक है ना। Sarah Taylor, Ellyse Perry, George Wareham या स्मृति मंधाना। 2019 international women cricket of the year किसको घोषित किया गया था? राइट आंसर आ गए, बिल्कुल मैं, अ, सारा, अ, आपके राइट आंसर इलियास पेरी आई है, बिल्कुल राइट आंसर। ये ऑस्ट्रेलिया की फास्ट बॉलर है, ठीक है ना, ऑप्शन बी ऑस्ट्रेलिया की फास्ट बॉलर है, ठीक है ना। इनको ये international cricket of the year 2019 घोषित किया गया था, याद रखना है। इलियास पेरी जो कहा कि ऑस्ट्रेलिया की है, ठीक है। चलो next, what is the rank of India in the global gender gap report? ये ऐसी रिपोर्ट्स आपसे पूछी जाती है, ठीक है ना। इसमें इंडिया की क्या रैंक है? ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट, जो ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट जो महिला पुरुष के जेंडर में जो गैप होती है उस, उसमें इंडिया की कौन सी रैंक आती थी 2020 में? 104, 108, 112 या 116, ठीक है ना। 2020 में तो आपके राइट आंसर आ गए 112, यानी 112वीं रैंक के भारत की the global gender gap report 2020 में, डियर स्टूडेंट, है ना। ये हर इंडेक्स ऐसे पूछे जाते हैं रिपोर्ट ही, क्योंकि वर्ल्ड जो हमारे बड़े-बड़े ऑर्गेनाइजेशन है वो इसको जारी करते हैं, तो ये थोड़ा सा इसको ध्यान रखिए, ठीक है।
Next, where was Run for Unity organized in December 2019 to spread the message of peace and unity? देखो भारत सरकार रन फॉर यूनिटी, और आपको पता है रन फॉर यूनिटी जो इंपॉर्टेंट, अ, भारत सरकार की तरफ से चलाई गई है, तो ये कहां पर ऑर्गेनाइज की गई थी? शिमला, जम्मू, नोएडा या न्यू दिल्ली? ठीक है ना, तो याद रखना ये भारत सरकार ने इसको लॉन्च किया था जम्मू से, ठीक है ना, जब भारत सरकार के मंत्री गए थे और इन्होंने इसको स्टार्ट किया होता है। रन फॉर यूनिटी जम्मू का जो जम्मू है वहां पर ऑर्गेनाइज की गई थी 2019 में, ठीक है, दिसंबर में। तो option B is right answer. Next, where did the Indian Coast Guard conduct a 2-day regional level pollution response exercise named Swachh Samudra 2019? ये एक हमारे जो इंडियन कोस्ट गार्ड है उन्होंने इसको लॉन्च किया था और इंपॉर्टेंट, अ, ये मिशन था जिसका नाम था स्वच्छ समुद्र, है ना, 2019। तो कहां पर हुआ था? कोची, वदिनार, भावनगर, चेन्नई। ये हमारे सभी जो है कोस्ट गार्ड एरियाज है, ठीक है। तो राइट आंसर डियर स्टूडेंट, मैं थोड़ा सा इसमें बता दूं, बताइए इसमें से कौन सी जगह है रन ऑफ कच्छ के पास है, वही आपका राइट आंसर है। गल्फ ऑफ कच्छ जो आती है हमारी, वहां पर ये जगह आती है, तो आप बता देंगे बिल्कुल राइट आंसर आ रहे हैं वदीनार जो गुजरात में आता है, ठीक है, जो हमारा गल्फ ऑफ कच्छ है उसके पास आता है, वहां पर इसको ऑर्गेनाइज किया गया था स्वच्छ समुद्र को, ठीक है ना, हमारे इंडियन कोस्ट गार्ड ने इसको ऑर्गेनाइज किया था, ठीक है। चलो next, where is the fourth edition of the international seminar cum exhibition on naval weapons system Navarams 2019? नाम क्या है? नवारम्स इन दिसंबर बीइंग हेल्ड। कहां पर? ये जो हमारे नेवल वेपन्स है उनके लिए एक इंटरनेशनल सेमिनार रखा गया था, एग्जीबिशन जिसको आप बोलते हैं, तो नवारम्स उसका नाम दिया गया था। ये कहां पर ऑर्गेनाइज हुआ था, जिसका फोर्थ एडिशन, चेन्नई, मुंबई, कोची या न्यू दिल्ली? बच्चों के आंसर आ गए, बिल्कुल न्यू दिल्ली में ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से ऑर्गेनाइज किया गया था, ठीक है ना, New Delhi is right answer, ठीक है। Next, in December 2019 the centre has decided to extend the mission period of Amrit by 2 more years, in which year Amrit launch? सरकार की एक इंपॉर्टेंट, पता है आपको, अमृत मिशन चलता है भारत सरकार का, जिसको Atal mission for rejuvenation urban transformation कहा जाता है, ठीक है ना, इंपॉर्टेंट भारत सरकार का एक मिशन है, तो इसको 2 साल और बढ़ाया गया, दो, 2019 में डिसीजन लिया। तो क्वेश्चन है कि किस ईयर भारत सरकार ने इसको लॉन्च किया था? क्या फुल फॉर्म है? Atal mission rejuvenation अर्बन ट्रांसफॉर्मेशन ट्रांसफॉर्मेशन जिसमें आप देखोगे तो रोड ट्रांसपोर्टेशन से लेके हमारे जो जो हमारा ड्रेनेज सिस्टम है उनको सबको, पब्लिक ट्रांसपोर्ट को ठीक करना, बस सिस्टम ये सब ठीक चलाना, ये सारी उसमें एक तरह से एक स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के तहत ही ये लॉन्च हुआ भी था। तो ईयर पूछा गया है, भारत सरकार की ऐसी स्कीम आपसे पूछी जाती, राइट आंसर बिल्कुल आपके आ गए। 2015 में भारत सरकार ने अमृत मिशन को लॉन्च किया था डियर स्टूडेंट, ठीक है। तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर है। Which of the following railway station has open an oxygen parlor, ये इंपॉर्टेंट चीज है, to provided an experience of breathing clean air to the commenters. ये एक ऐसी जगह पर ऑक्सीजन पार्लर, जैसे ब्यूटी पार्लर होता है ऐसे ऑक्सीजन पार्लर होता है। तो हमारे जो रेलवे हैं उन्होंने स्टेशन पे इसको लॉन्च किया है, पहली बार स्टार्ट भी किया है। तो कौन सी रेलवे है? New Delhi railway station, Nashik railway station, Patna railway station या, या कालियन रेलवे स्टेशन? ठीक है, आप बताइए इसमें से कौन सा है। तो मैं बता देता हूँ, government of India railway government ने इसको नासिक रेलवे स्टेशन से लॉन्च किया है, जहां पे ऑक्सीजन पार्लर पहली बार लॉन्च हुआ, जहां पर लोगों को breathing clean air to commuters के जरिए उनको बताया जाता है, सारी चीजें वहां दी जाती है, ठीक है ना। इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट ने डिसीजन लिया था, नासिक रेलवे स्टेशन में इसको ओपन किया गया है। Next, what is the rank of India in the human development index 2019 release by the United Nation Development Programme, जिसको यूएनडीपी कहा जाता है। तो एक क्वेश्चन तो ये कि याद रखना, ह्यूमन इंडेक्स कौन जारी करता है, यूएनडीपी का भी पूछ लिया भी जाए तो आपसे यूएनडीपी का नाम याद रखना। अब इसमें रैंक बताना है, 111, 123, 129, 134, 2019 का रिपोर्ट है और ये पूछी गई है उसमें। तो बताइए क्या रैंक है गवर्नमेंट की इसमें, मतलब भारत की क्या रैंक है इसमें, ठीक है ना। ये ह्यूमन इंडेक्स आपको ज्यादा जो इंपॉर्टेंट होता है, जहां पर आपके बारे में उस देश के लोगों की एजुकेशन, प्रॉस्पेरिटी, उनका रहने खाने का सब कुछ देखा जाता है। तो भारत की इसमें रैंक है ऑप्शन सी 129। वर्ल्ड के जाने माने 189 कंट्रीज में से ये निकाली जाती है, भारत में इसकी रैंक 129 है। 2018 में जब इंडेक्स रिपोर्ट आई थी तब हमारी 130 थी, तो एक कदम हम थोड़े से उसमें हमने प्रगति पाई, तो अभी 129 आ गई है ना। तो जितनी अगर कम रैंक आती है उतना अच्छा देश आपका होता है, याद रखना, ठीक है ना। तो अभी इंडिया की 2019 में कितनी आई थी, 129 आई, ठीक है। Next, Donald Trump has become the third US president in history to impeach by the House of Representatives, who among the following were the other two former president who had been impeached. Donald Trump के खिलाफ आपको पता है कि जो वहां की पार्लियामेंट कांग्रेस है वहां पर इंपीचमेंट लाया गया था हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में, लेकिन पास नहीं हुआ। तो क्वेश्चन ये कि ये थर्ड प्रेसिडेंट थे, तो इसके पहले जो दो प्रेसिडेंट थे वो कौन है? पहला ऑप्शन है Gerald Ford and Jimmy Carter साहब, second Andrew Johnson and Bill Clinton, third है Andrew Johnson and Jimmy Carter साहब, या fourth Bill Clinton and Gerald Ford. तो बताइए ऑप्शन क्या रहेगा? अगर आपने पढ़ा न्यूज में बहुत चला था कि अब तक अमेरिका के तीसरे इतिहास में तीसरे प्रेसिडेंट है जिनके खिलाफ ये इंपीचमेंट लाया गया। तो मैं आपको बता दूं ऑप्शन, अगर आपके आंसर अभी आए नहीं तो ठीक है मैं बता देता हूं। राइट आंसर है इसका option B, Andrew Johnson and Bill Clinton. जो बिल क्लिंटन है, जो हैरी क्लिंटन के जो पति है, उनके ये लाया गया था। और मैं आपको बता दूं ये जो एंड्रयू जॉनसन है ये अमेरिका के सत्रहवें प्रेसिडेंट थे। यानी कि आपको पता है कि सोलहवें प्रेसिडेंट तो वहां पर अब्रा वो थे अब्राहम लिंकन साहब थे। अब्राहम लिंकन की डेथ के बाद यही बने थे एंड्रयू जॉनसन, लेकिन ये तीन साल ही रहे थे और इनके खिलाफ 1865 से 1869 करीब तीन चार साल हो गए थे इनको, लेकिन उसके पहले ही वहां की सरकार ने इनके खिलाफ इंपीचमेंट लाके इनको हटा दिया था, ठीक है ना। तो याद रखना इतिहास में, या नहीं कि अगर आप बोले अमेरिकन हिस्ट्री में पहले कौन था, एंड्रयू जॉनसन थे, उसके बाद आते बिल क्लिंटन। बिल क्लिंटन साहब का लंबा समय रहा है 1993 से 2001 तक ये रहे, लेकिन इनके खिलाफ भी इंपीचमेंट लाया गया था बिल क्लिंटन के खिलाफ, ठीक है ना। तो याद रखना, और तीसरे प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप है, ठीक है, जिनके खिलाफ ये लाया गया। तो ऑप्शन बी आपका गया राइट आंसर, ये याद रखना हमेशा, ठीक है ना। तो आपका हिस्ट्री से भी लगभग ये क्वेश्चन है, Current Affairs में भी काम आएगा। Who among the following has launched his autobiography Mind Master? इसका राइट आंसर आप दे दोगे माइंड मास्टर इनमें से कौन है, आप नाम देखकर ही बता दोगे, जो माइंड का खेल खेलते हैं, जिनकी ऑटोबायोग्राफी बड़ी फेमस भी हुई थी, ठीक है ना। अनीश गिरी, पेंताला हरिकृष्णा, अभिनव बिंद्रा और विश्वनाथ आनंद। तो आपके राइट आंसर बिल्कुल आ जाएंगे। जो माइंड का गेम कौन खेलते हैं, विश्वनाथ आनंद, चेस मास्टर साहब, तो माइंड मास्टर भी वही होंगे, ठीक है ना। तो option D is a right answer. Next, which of these countries signed a contract, contract joint venture of India companies for preparation of project report and development of Addu? ये इंपॉर्टेंट, भारत सरकार या भारत की तरफ, भारत के साथ किस देश ने इसको याद रखना, इस जो जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज जिसका नाम है अड्डू में पार्टिसिपेशन की बात कही है, Maldives, Myanmar, Indonesia, Singapore, dear student, ठीक है।
तो मैं आपको बता देता हूं, मालदीव्स वो कंट्री है जिसने इस पर क्या किया है, भारत सरकार के साथ समझौता भी किया इस प्रोजेक्ट पर, ठीक है। Option A is right answer. Where was the two day regional conference on Ek Bharat Shreshtha Bharat with focus on Jal Shakti and disaster management? एक भारत श्रेष्ठ भारत, ये भारत सरकार का एक नारा भी है, ठीक है ना। तो जो फोकस था वो था जल शक्ति एंड डिजास्टर मैनेजमेंट। ये कहां इस कॉन्फ्रेंस को रखा गया था? जम्मू, लद्दाख, उत्तराखंड या सिक्किम डियर स्टूडेंट? तो राइट आंसर रहेगा जम्मू। जम्मू में सरकार ने इसको वहां पर इसको ऑर्गेनाइज किया था, जहां पर मिशन रखा है शक्ति एंड डिजास्टर मैनेजमेंट पर रखा गया था। Option A is right answer. Next, S B T E stand for, आपको फुल फॉर्म पूछा गया है यहाँ पर एस बी टी एफ का, ये जाने उस समय चर्चा में बहुत रहा था। तो क्या है, शोर बेस्ड ट्रैफिक फैसिलिटी है, साइंटिफिक बेस्ड टेस्ट फैसिलिटी है, साइंटिफिक बेस्ड ट्रैफिक फैसिलिटी या शोर बेस्ड टेस्ट फैसिलिटी है। डियर स्टूडेंट, चारों ऑप्शन पढ़ने में एक जैसे ही लगते हैं, लेकिन मैं बता देता हूं option D is right answer, shore based test facility है, है ना, जो इंपॉर्टेंट उस समय चला था एस बी टी एफ, याद रखना क्या है, shore based test facility. Option D is right answer. In which of this state will be the National Maritime Heritage Museum? ये नेशनल मैरीटाइम हेरिटेज म्यूजियम, आपको मैरीटाइम आपको पता है जो हमारा ओशन से रिलेटेड म्यूजियम है, महाराष्ट्र, गुजरात, कर्नाटका, वेस्ट बंगाल, कहां पर इसको और कहां पर इसको किस स्टार्ट ने इसको किस गवर्नमेंट ने इसको स्टार्ट किया, तो मैं बताता हूं गुजरात। गुजरात स्टेट ने इसको नेशनल मैरीटाइम हेरिटेज म्यूजियम को सेटअप किया अपने यहां पर। Option B is right answer. Next, which of their two union territory would be merged as per a new bill passed by the parliament? आपको पता है भारत सरकार की दो यूनियन टेरिटरी को मर्ज करके एक बना दिया गया, ठीक है ना। यानी हमारी पहले सेवन यूनियन टेरिटरी थी, फिर जम्मू कश्मीर और लद्दाख बनने के बाद नाइन हो गई, लेकिन फिर उसके बाद मर्ज कर दिया गया तो फिर एट हो गई। तो दादर, नागर हवेली एंड दमन दीव, दिल्ली, चंडीगढ़, अंडमान निकोबार या जम्मू एंड जम्मू कश्मीर एंड लद्दाख, किसको दोनों को मर्ज कर दिया गया? तो डियर इसमें आपको पता होगा दादर एंड नागर हवेली एंड दमन दीव को मिलाकर एक ही करेंसी, याद रखना। बैन रशिया फॉर इयर्स, यानी कितने सालों के लिए बैन कर दिया? From participating global sport eventing. कितने सालों के लिए रशिया को बैन कर दिया वाडा ने? Two, three, four, five.
तो ऑप्शन इसका क्या है डियर स्टूडेंट? फोर है, ठीक है ना। चार सालों के लिए वाडा ने बोल दिया कि रशिया किसी भी स्पोर्ट इवेंट में पार्टिसिपेट नहीं करेगा, याद रखना, ठीक है ना, क्योंकि वहां पर कुछ केस ऐसे मिले थे कि उन वहां के लोगों को जबरदस्ती क्वालिफाई कर दिया जाता था, ठीक है ना। तो जब एंटी डोपिंग एजेंसी ने रिपोर्ट निकाली तो वहां के जो कई खिलाड़ी जो ड्रग्स लेने में पाए गए थे तो उनको चार साल के लिए बैन कर दिया, तो किसी भी ग्लोबल स्पोर्ट इवेंट में भाग नहीं लेंगे चार साल तक। Next, at which of the following airport will Wings India 2020 be held? ये विंग्स इंडिया 2020 ये भारत सरकार, ये जो हमारी एयरपोर्ट अथॉरिटी उन्होंने उसको ऑर्गेनाइज किया, तो किस एयरपोर्ट पर इसको ऑर्गेनाइज किया? Rajiv Gandhi international airport, Begumpet airport, Rajahmundry airport या Swami Vivekananda airport? Dear student मैं आपको बता देता हूं, ये एयरपोर्ट हैदराबाद का एयरपोर्ट है और आपको पता है हैदराबाद तेलंगाना एयरपोर्ट का नाम क्या है? बेगमपेट एयरपोर्ट के नाम से जाना जाता है, ठीक है ना। तो यहां पर ये ऑर्गेनाइज हुआ था, ठीक है ना, याद रखना है इसको। Next, which of the following had hosted the first over Khelo India Winter Games? देखो भारत सरकार में बताता हूं कि खेलो इंडिया विंटर गेम्स एक सीरीज जो हमारे यहाँ खेलो इंडिया गेम्स चलते हैं, उसमें से विंटर गेम्स कहाँ ऑर्गेनाइज हुए? शिमला, लद्दाख, श्रीनगर या शिलोंग। विंटर गेम्स की बात हो रही है तो कहां पर ऑर्गेनाइज हुए थे? ये तीनों ही वैसे तो विंटर्स के लिए फेमस है, लेकिन इस बार ये हुए थे लद्दाख में हुए थे, ठीक है ना। तो खेलो इंडिया विंटर गेम्स 2019 कहाँ हुए थे? लद्दाख में हुए थे। Next, who among the following has entered the Limca Book of Record for film in most number of language? Film को सबसे ज्यादा लैंग्वेज में बनाना, यानी ये, ये व्यक्ति ऐसे थे जो सत्रह लैंग्वेज में फिल्म को क्या किया था, बनाया था, जिनका नाम लिम्का बुक रिकॉर्ड में भी दर्ज किया था। कौन है वो? संतोष शिवान है, सरीकर प्रसाद है, मणि रत्नम है या रवि के चंद्रन है? कौन है वो जिन्होंने इनका नाम आता है? तो ऑप्शन है श्रीकर प्रसाद, जिन्होंने सत्रह लैंग्वेज में आ, जो फिल्म है उनको बनाया है, ठीक है ना। तो याद रखना इनका नाम लिम्का बुक में दर्ज है। Which of the following countries will host the 2022 AFC Women Asian Cup? Dear student, AFC जो एशियन जो फुटबॉल जिनको कॉन्फेडरेशन कहा जाता है, फुल फॉर्म AFC, ठीक है ना, एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन। तो ये कहां पर लॉन्च हुआ है 2020, किस देश में होस्ट करने की बात की है? सिंगापुर, भूटान, इंडोनेशिया या इंडिया? तो डियर स्टूडेंट ये कहां पर होगा? ये इंडिया में होगा 2022 में, ठीक है ना। तो option D is right answer, ठीक है, option D is right answer.
Where uh, PM Narendra Modi laid the foundation stone for the Bundelkhand Express in February 2020. ये एक इंपॉर्टेंट एक्सप्रेस वे बन रहा है बुंदेलखंड एक्सप्रेस के नाम से। तो जो जो हमारे देश के प्रधानमंत्री पीएम नरेंद्र मोदी, उन्होंने कहाँ से इसको इनोग्रेट किया? चित्रकूट से, बांदा से, हमीरपुर से या जलौन से? तो डियर स्टूडेंट आपको पता बुंदेलखंड चित्रकूट फ़ेमस है, लेकिन वहाँ से नहीं था। तो ये कहाँ से था? बांदा से था। यूपी का एक डिस्ट्रिक्ट है बांदा, जो चित्रकूट में ही आता है, तो वहाँ से इसको स्टार्ट किया था। ठीक है ना, यहीं से इसका इनोग्रेशन हुआ है बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे का, बांदा में। Next, in January 2020 who the presidential election in Taiwan? Taiwan जिसको डोमिनेंट स्टेट है या रिपब्लिक ऑफ़ चाइना के कंट्रोल में भी उसको कहा जाता है, लेकिन ताइवान अपना एक में एक इंडिपेंडेंट कंट्री के भूमिका निभाता है। ठीक है, तो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन हुए थे ताइवान में, तो इनमें से कौन जीत कर आए थे? हॉन क्यू Chen Shui Bian, James Soong या ताई इंग वेन? ठीक है ना, ये पूछे जाते पड़ोसी राज्य में जो ऐसे फेमस होते, तो मैं ऑप्शन आपको बता दूँ, ये डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी से हैं, लेडी हैं और ये कौन है? शाइंग विन विन है। Option D is the right answer, option D is the right answer, Tsai Ing Wen is the right answer. ठीक है dear student, who is the author of the novel title Half the Night is Gone? ये फेमस नॉवेल है Half the Night is Gone. तो कौन है इसके ऑथर, कौन है? सलमान रुश्दी, अमित घोष, अमिताभ बगाची, अरविंद अडिगा। ये देश, ये देश के माने जाने या विश्व में भी ना, जाने माने नॉवेलिस्ट है जिन्होंने इस नॉवेल को लिखा था और बड़ा फेमस नॉवेल है ये Half the Night is Gone. तो किसने लिखा डियर स्टूडेंट? सलमान रुश्दी का नाम जानते, मिडनाइट चिल्ड्रन जिन्होंने लिखा था। अमिताभ घोष बड़े फेमस है, अरविंद अडिगा जिन्होंने व्हाइट टाइगर लिखा था। लेकिन ये जो है the Half the Night is Gone, ये अमित अमिताभ बगाची का नॉवेल है जिन्होंने लिखा था और बड़े फेमस हुए हैं। ठीक है ना, तो option C is right answer, Amitabh Bagchi. Dear student, आज हमने ये इतने क्वेश्चन लिए थे 51, जो आपको लगभग मैंने ये क्वेश्चन दिसंबर और बाकी मंथ्स में से उठाए थे, है ना। लेकिन हमारा कल जैसे कंप्लीट हुआ था अक्टूबर नवंबर, इसके पहले हमने जनवरी फरवरी के लिए थे, तो हमने आज दिसंबर उसके आसपास के कुछ क्वेश्चंस उठाए थे। नेक्स्ट में हम मार्च अप्रैल का लेंगे कल। तो डियर स्टूडेंट, आप आ, कोई लेक्चर जो सीरीज काफी पसंद आ रही, बच्चों के कमेंट भी आ रहे हैं, तो इसलिए हम स्पेशल आपके लिए लेकर आ रहे हैं। पांच मिनट के बाद आपके साथ उपस्थित रहेंगे सर मैथ्स वाले सर, जो आपको मैथ्स में पढ़ाएँगे, ठीक है ना। तो बने रहिए कंटिन्यू, पांच मिनट में आप पानी वानी पीकर आ जाइए यहीं पर, ठीक है डियर स्टूडेंट। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।